हेलो एवरीवन, तो आइए प्यारे बच्चों, आज हम शुरू करते हैं कक्षा-8 का विज्ञान का अध्याय नंबर 16 प्रकाश। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें प्यारे बच्चों, अब जो आपका सिलेबस चेंज हो गया है जिसमें ये लेसन नंबर 13 हो गया है, कुछ लेसन आपके काट दिए गए हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले प्रश्न नंबर 1 है, एक का पहला पार्ट अ, तुम अपने आसपास बहुत सारी वस्तुएं जैसे टेबल, कुर्सी, कॉपी, किताब, पेंसिल, फूल आदि देखते हो। इन सब चीज़ों को तुम कैसे देख पाते हो? तो इनके ऊपर पड़ने वाले प्रकाश की सहायता से हम इनको देख पाते हैं। ब प्रश्न है, तुम ऐसे कमरे में जाओ जहां बिल्कुल प्रकाश नहीं हो तो क्या तुम्हें कमरे में रखी वस्तुएं दिखाई देंगी? तो अंधेरे में वस्तुएं दिखाई नहीं देती हैं। इसके बाद स पार्ट है, इसमें लिखा हुआ है, यदि तुम एक टॉर्च या मोमबत्ती जलाओ तब क्या तुम कमरे में रखी चीज़ों को देख पाओगे? क्यों? तो हाँ, टॉर्च या मोमबत्ती के प्रकाश की सहायता से हम वस्तुओं को देख पाएंगे। तो आप लिख दें, टॉर्च या मोमबत्ती के प्रकाश से हम वस्तुओं को देख पाएंगे। इसके बाद अगला प्रश्न है 2 नंबर, इसमें हमें लिखा हुआ है यहाँ पर निम्नलिखित चित्र में प्रकाश की किरण एओ समतल दर्पण एम एम डैश पर 30 डिग्री कोण पर आपतित होकर परावर्तित हो रही है। तो यहाँ लिखा हुआ ये जो एम एम डैश है, ये जो दिखा रखा है ये हमारा समतल दर्पण है और ये दर्पण की चमकदार सतह है। इस पर जो प्रकाश की किरण ए ओ डैश ए ओ आकर टकरा रही है और जो आपतन के बाद परावर्त, परावर्तन के बाद आपतित हो रही है। आपतित किरण जो ए ओ है परावर्तन के बाद बी ओ के रूप में हमें परावर्तित किरण के रूप में दिखाई दे रही है। और ये जो लाइन है पी ओ, इस पर 90 डिग्री का कोण बनाती है दर्पण पर, तो ये एक अभिलंब है। इस तरह ये 90 का कोण दर्पण के साथ बना रही है, तो इसे हम अभिलंब कहते हैं। तो ए ओ हमारी आपतित किरण है, ओ बी परावर्तित किरण है और ओ पी जो है ये अभिलंब है। इसके बाद अगला प्रश्न देखते हैं। आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक बार फिर से रिक्वेस्ट कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों मित्रों में ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। तो आइए प्रश्न नंबर 2 इसका ब देखते हैं। चित्रानुसार निम्न प्रश्नों के उत्तर दो। परावर्तन कोण कितना होगा? तो आई जो हमें 30 डिग्री का दिया हुआ है पीछे, यदि आपतन कोण को 40 डिग्री कर दिया जाए तो परावर्तन कोण कितना होगा? तो प्यारे बच्चों, दर्पण पर जो किरणें परावर्तित किरण, जो परावर्तित किरण और आपतित किरण है, ये परावर्तित किरण है और ये, ये आपतित किरण है, सॉरी ये परावर्तित किरण है।
तो इस तरह ये अभिलंब है और ये दोनों कोण जो बांधते हैं इसे आई लिखते हैं इंसिडेंट कोण, और इसको आर लिखते हैं रिफ्लेक्टेड कोण, यानी आपतित कोण और परावर्तन कोण दोनों बराबर होते हैं। तो हमें यहाँ प्रश्न में जो पूछा गया है इसमें ये पूछा गया आपतन कोण चालीस कर दिया तो परावर्तन कोण कितना होगा। तो दोनों कोण बराबर होते हैं, आपतित और परावर्तित, तो ये परावर्तित कोण है वो भी चालीस डिग्री का हो जाएगा। इसके बाद आगे लिखा हुआ है चित्र के आधार पर आप परावर्तन के नियम लिखो। तो पहला नियम है आपतित किरण परावर्तित किरण व अभिलंब एक ही तल में होते हैं। दूसरा है आपतन कोण और परावर्तन कोण बराबर होते हैं। इसके बाद आगे है तीसरा प्रश्न, इसमें हमें लिखा हुआ है पक्के फर्श और खुरदरे फर्श पर पोचा लगाने पर पक्का फर्श चमकता हुआ दिखाई देता है, खुरदरा फर्श क्यों नहीं? क्योंकि पक्के फर्श पर परावर्तन अधिक होता है, यानी ज़्यादा होता है, खुरदरे फर्श से पक्के फर्श पर अधिक परावर्तन होता है। अगला प्रश्न है खुरदरे धरातल व चिकने धरातल से होने वाले परावर्तन में क्या अंतर है? तो जो खुरदरा धरातल है उससे विसरित परावर्तन होता है और चिकने धरातल से नियमित परावर्तन होता है। तो विसरित परावर्तन का मतलब है प्यारे बच्चों, अगर सतह खुरदरी हो, इस तरह हो, तो जो इससे परावर्तन होता है उसमें जो आपतन कोण और परावर्तन कोण होते हैं, जी वाले जो कोण होते हैं दोनों ये बराबर नहीं होते हैं। तो उसमें जो कोण, जैसे ये आपतित किरण है तो परावर्तित किरण इस तरह हो सकती है, जैसे और आ रही है तो ये किरणें इस तरह से मतलब मुड़ जाती हैं, जिसके कारण इनके बीच में ये कोण बनते हैं जो आई और आर बराबर नहीं होते। धरातल दूसरा लिखा हुआ है और चिकने धरातल से नियमित परावर्तन होता है। अगर सतह चिकनी हो, एक सार हो, तो उससे परावर्तन जो है नियमित होता है, यानी जो इंसिडेंट एंगल है यानी आपतन कोण है और परावर्तन कोण है आई और आर दोनों बराबर होते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है, इसमें हमें यहाँ पर पूछा गया है ऐसे तीन उदाहरण दो जिससे चमकदार सतह दर्पण की तरह व्यवहार करती हो। तो दर्पण की तरह, दर्पण में जैसे हम अपना चेहरा देख सकते हैं, उसी तरह गीला फर्श है जैसे उसमें भी दिख सकता है, जोहड़ का पानी है जब पेंट किया हुआ गेट है, जो चमकदार सतह है दर्पण की तरह ये कार्य करता है। इसके बाद अगला प्रश्न है चार नंबर, इसमें हमें यह लिखा हुआ है शीशे के सामने खड़े होकर अपना बायां हाथ मोड़ो, शीशे में देखकर बताओ कि तुम्हें प्रतिबिंब कौन सा हाथ ऊपर उठा हुआ दिखता है। तो जो बायां हाथ है दर्पण में, हमें दर्पण में यह दायां होगा, क्योंकि दर्पण में पार्श्व परिवर्तन होता है, यानी दर्पण में दाईं चीज़ बाईं दिखाई देती है और बाईं दाईं दिखाई देती है। तो जैसे यहाँ पर मैंने एक दर्पण बनाकर आपको समझाया है कि जैसे सी है जो दर्पण में हमें इस तरह दिखाई देगी, यानी जो सी का ये वाला साइड अगर देखें तो ये दाईं है सॉरी बाईं है तो दर्पण में ये दाईं दिखाई देगी। तो इस तरह से दर्पण में जो दाईं साइड है बाईं दिखाई देती है और बाईं दाईं दिखाई देती है। अब आगे लिखा हुआ है पाँच नंबर प्रश्न में, जब दो दर्पण किसी कोण पर झुकाकर रखे जा, जाता है तो पर बनने वाले प्रतिबिंबों की संख्या के पर क्या प्रभाव पड़ता है। दो दर्पण पट्टिकाएं लेकर अलग अलग कोनों पर रखकर उनके मध्य कोई वस्तु रखकर प्रतिबिंबों की गणना करो। तो ये प्यारे बच्चों दो दर्पण रखे हैं और यहाँ पर एक मोमबत्ती रखी हुई है और ये इसके अलग अलग प्रतिबिंब जो दर्पण में दिखाई दे रहे हैं वो दिखाए गए हैं। तो अगर इसको हम थोड़ा सा इनको दर्पणों को दोनों को, ये वाला दर्पण और ये वाला दर्पण और मोड़ दें, यानी एक दूसरे के नज़दीक ले आए तो क्या फ़र्क पड़ेगा। और एक दर्पण को थोड़ा सा और खोल दें, दोनों को थोड़ा थोड़ा खोल दें तो क्या फ़र्क पड़ेगा, प्रतिबिंबों पर उनकी संख्या बढ़ेगी या घटेगी। ये हमने यहाँ पर इस सारणी जो नीचे दी गई है इसके माध्यम से पता करना है। तो आइए सबसे पहले समझते हैं इस सारणी को। तो आइए देखिए, जैसे यहाँ पर पहले मैंने नब्बे का, फिर साठ का, फिर एक सौ बीस और एक सौ चालीस के ये कोण दोनों दर्पण पट्टिकाओं के मध्य में बनाए हैं। इससे बनने वाले प्रतिबिंबों की संख्या यहाँ पर लिखी है तीन, पाँच, तीन और नौ। तो ये किस तरह हुआ इसको हम समझते हैं। तो देखिए, पहले मैंने ये दर्पण दोनों जो दर्पण है एक दूसरे पर नब्बे डिग्री के कोण पर इनको सीधा खड़ा कर दिया। तो जो पूरे सर्कल का कोण होता है प्यारे बच्चों तीन सौ साठ का होता है। आपने तीन सौ साठ से नब्बे को डिवाइड कर देना है। तो अगर नब्बे से हम डिवाइड करेंगे तो ये चार आ जाता है। अगर हमारे पास सम संख्या आ जाए, जैसे ये चार सम आ गई, तो इसमें से हमने एक फिर माइनस कर देना है, जैसे मैंने यहाँ किया है, तो प्रतिबिंबों की संख्या तीन आ जाएगी। इसी तरह अगर अगले में हम देखें तो साठ डिग्री दिया हुआ है जैसे, तो साठ के साथ मैंने यहाँ पर डिवाइड कर दिया, तो साठ के साथ डिवाइड करने पर छः आ जाएगा। तो छः में से अब छः सम संख्या आ गई है, तो छः में से एक माइनस कर देंगे तो पाँच प्रतिबिंब बनेंगे। अगर इन दर्पणों को हम जो है साठ डिग्री के एंगल पर इन दोनों के बीच में ये एंगल साठ डिग्री का लेंगे। इसके बाद अगला है, अगर एक सौ बीस का हो जाए तो हमने एक सौ बीस को तीन सौ साठ पर डिवाइड करना है, तो इसको काटेंगे तो बारह तीन छत्तीस, तीन प्रतिबिंब आ गए। अब ये विषम संख्या आ गई है तीन, तो आपने इसमें से कुछ भी माइनस नहीं करना, तो तीन प्रतिबिंब आ जाएंगे। अब चालीस का लेंगे तो चालीस को तीन सौ साठ से डिवाइड करेंगे, तीन सौ साठ को यानी चालीस से डिवाइड करेंगे तो नौ आ जाएगा। ये भी विषम संख्या है, इसमें से भी कोई माइनस नहीं करना, तो हमारे पास नौ प्रतिबिंब आ जाएंगे। तो अगला सम देखते हैं, इसका अगला प्रश्न देखते हैं।
आगे यहाँ पर लिखा हुआ है गतिविधि एक, अपना पेरिस्कोप बनाओ। तो पैंतालीस डिग्री अंश के कोण पर लगे दर्पण, यहाँ पर पहले नीचे लिखा है जिसको पढ़ लेते हैं। चित्र में दिखाए अनुसार पेरिस्कोप बनाओ। इसके लिए तुम्हें दो दर्पण, गत्ते का ट्यूब या लंबा डिब्बा चिपकाने वाली टेप, कैंची की जरूरत पड़ेगी। तुम अलग अलग आकार के और ऊंचाई के पेरिस्कोप बना सकते हो। तो प्यारे बच्चों, इसमें यहाँ पर ये एक दर्पण लगा हुआ है और एक ये दर्पण, ये दोनों दर्पण एक दूसरे के सामने यहाँ पर 45 डिग्री के कोण पर झुके हुए हैं। जब यहाँ से नीचे, यहाँ हम आकाश में अगर इस वस्तु को देखेंगे तो नीचे से यहाँ पर आंख लगाकर देखेंगे तो इस दर्पण में हमें, इस दर्पण में ये प्रतिबिंब दिखाई देगा, जिसका प्रतिबिंब इस दर्पण में हमें नीचे बैठे हुए दिखाई देगा। तो अब यहाँ पर प्रश्न लिखा हुआ है छठे का, ऐ तुम्हारे द्वारा बनाए गए पेरिस्कोप का उपयोग कहाँ कहाँ कर सकते हैं। तो समुद्र की सतह देखने के लिए हम नाव में ऊपर से समुद्र की सतह देख सकते हैं, नीचे इसकी सहायता से सुरंग के बाहर दुश्मनों को देखने में हम इसका उपयोग कर सकते हैं। पेरिस्कोप का उपयोग किन वाहनों में किया जाता है? तो नाव में इसका उपयोग किया जा सकता है। इसी तरह अगला प्रश्न है, जब कभी-कभी जब धूप में हम धूप में घूमकर कम रोशनी वाले कमरे में जाते हैं तब अचानक हमारी आंखों के सामने कुछ देर के लिए अंधेरा छा जाता है, क्यों? तो परितारिका द्वारा पुतली का समायोजित करने में थोड़ा समय लगता है, तो इस कारण से हमारी आंखों में अंधेरा छा जाता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, हमारे नेत्र में पुतली का क्या कार्य है? तो ये हमारी नेत्रों में ये पुतली है, इसमें ये आंखों में रोशनी को प्रवेश करती करने में सहायता करती है। पुतली द्वारा आंखों में रोशनी प्रवेश करती है जिसे यह कंट्रोल करती है। अब आगे है नौ नंबर प्रश्न, मिलान करो आँख के विभिन्न भाग। तो कॉर्निया का मिलान किसके साथ होगा? नेत्र के आंतरिक भाग की सुरक्षा में। आयरस जो है प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करता है। लेंस जो है प्रकाश के को रेटिना पर फोकस करता है। रेटिना जो है पर्दे पर, रेटिना वह पार्ट है जिस पर चित्र बनता है। शंकु तंत्रिका कोशिकाएं ये तीव्र प्रकाश के लिए सुग्राही है। इसके बाद ये हो गए हैं सारे। आइए अब नौ नंबर प्रश्न देखते हैं, एक रह गया है लास्ट वाला, शलाका तंत्रिका कोशिकाएं मंद प्रकाश के लिए सुग्राही है। तो आपने इस तरह इनका मिलान करना है। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है, वृद्धावस्था में नेत्र दृष्टि धुंधली पड़ जाती है, जिस कारण, जिसका ऐसा किस कारण होता है? एक चिकित्सक चिकित्सक इसका इलाज किस प्रकार करता है, शिक्षक से चर्चा पर कर लिखो। तो नेत्र लेंस के धुंधला हो जाने के कारण इसका कारण मोतियाबिंद हो सकता है। तो जब हमारा नेत्र लेंस धुंधला हो जाता है तो इसका मतलब है मोतियाबिंद हो सकता है। तो शल्य क्रिया द्वारा इस अपारदर्शी लेंस को हटाकर पारदर्शी लेंस लगा दिया जाता है। तो जो ये लेंस धुंधला हो जाता है इसको बदल देते हैं और नया लेंस, पारदर्शी लेंस उसकी जगह पर लगा देते हैं, जिससे फिर से व्यक्ति को दिखने लग जाता है। इसके बाद आगे है ग्यारह नंबर प्रश्न में पूछा गया है, तुम नेत्रों को उचित देखभाल किस प्रकार करोगे? तो नेत्र में कुछ जला जाने पर इसे रगड़े नहीं, साफ जल से धोएं, तीव्र प्रकाश की ओर सीधा ना देखें, अत्यधिक तीव्र और मंद प्रकाश में नहीं पढ़ना चाहिए। इसके बाद बारह नंबर प्रश्न है, एक व्यक्ति रतौंधी से पीड़ित है, तुम उसे भोजन में क्या क्या खाने की सलाह दोगे और क्यों? तो जो रतौंधी से पीड़ित व्यक्ति है उसमें विटामिन ए की कमी है, या विटामिन ए की कमी से होता है, यानी जो उसकी निगाह कमज़ोर है उससे विटामिन ए की कमी से है। विटामिन ए वाले भोजन जैसे हरी सब्जियां, पीले फल, समुद्री भोजन जैसे मछली आदि उसे लेना चाहिए। इसके बाद अगला प्रश्न है तेरह का अ, दृष्टि संबंधी अक्षमताओं से पीड़ित व्यक्ति किस प्रकार पढ़ पाते हैं, अपने शिक्षक व साथियों के साथ चर्चा कर लिखो। तो दृष्टि संबंधी दो प्रकार के दोष हो जाते हैं, दूरदृष्टि रोग और निकट दृष्टि रोग या दोष। दूरदृष्टि दोष में निकट की वस्तुएं दिखाई नहीं देती पर दूर की वस्तुएं दिखती हैं। इसी तरह निकट दृष्टि रोग में इसके उल्ट निकट की दिखती हैं पर दूर की नहीं। तो उचित चश्मे का प्रयोग करके इस समस्या का समाधान किया जा सकता है। इसके बाद अगला इसका बै पार्ट है, इसमें लिखा हुआ है किसी नेत्रहीन व्यक्ति से पूछो कि उसे पढ़ने में के अतिरिक्त अन्य किन किन कार्यों करने में मुश्किल होती है, अपने अनुभव नीचे लिखो। तो उसे आसपास जो उस पहला पॉइंट उसे अपने जो आसपास की जगह है उसको तलाशने में दिक्कत होती है, सड़क पार करने में दिक्कत होती है, तो अपने खुद के शारीरिक काम करने में भी उसे मुश्किल का सामना करना पड़ता है। अब अगला प्रश्न है, सही व गलत का निशान लगाओ और गलत कथन को सुधार कर लिखो। विसरित परावर्तन में आपतन कोण का मान परावर्तन कोण के बराबर नहीं होता। तो विसरित परावर्तन में आपतन कोण का मान परावर्तन कोण के बराबर, तो प्यारे बच्चों ये जो है मेरे से गलत टिक लग गया। विसरित परावर्तन में आपतन कोण का मान परावर्तन कोण के बराबर नहीं होता, ये इसकी बात बिल्कुल सही है। आपतन और परावर्तन कोण बराबर नहीं होते। इसके बाद आपतित किरण परावर्तित किरण व आपतन बिंदु एक ही तल में होते हैं, ये बिल्कुल सही है। इसके बाद स है, नियमित परावर्तन में किसी समतल पृष्ठ से परावर्तित किरणें समांतर नहीं होती हैं, तो ये गलत है, समांतर होती हैं, यहाँ पर हाँ आना था, होती हैं, ये किरणें जो है परावर्तन के बाद समांतर होती हैं। इसके बाद अगला है, समतल दर्पण पर बनने वाले प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त किया जा सकता है, तो ये गलत है, इसको हम यहाँ लिखेंगे नहीं प्राप्त किया जा सकता। तो इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों मित्रों में शेयर ज़रूर कीजिए। आप सभी के लिए जो आपकी जो कार्य पुस्तक और उड़ान के लेसन है इस चैनल पर उपलब्ध हैं। Thank you very much.